हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम बात करेंगे एक ऐसे शानदार Multibagger Stock के बारे में जो आने वाले समय में आपके लिए काफ़ी ब्राइट फ्यूचर एक स्टॉक क्रिएट कर सकता है एंड इसके अंदर पूरी एबिलिटी दिखाई दे रही है। एंड दोस्तों, कंपनी का जो मैनेजमेंट है वो काफ़ी एग्रेसिव तरीके से अपने बिजनेस को एक्सपांड करने की तैयारी कर रहा है और ऑलरेडी भी बहुत से कदम इन्होंने उठा लिए हैं अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए। एंड मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि ये फाइव स्टार कंपनी है, कोई फोर स्टार थ्री स्टार नहीं, फाइव स्टार मैं कह रहा हूँ, क्योंकि इसके पास जो क्वालिटीज़ है वो काफ़ी सुप्रीम बिजनेस की क्वालिटी है। एंड बैलेंस शीट के अंदर भी ना दोस्तों कोई उतना कर्जे का प्रेशर है, ना कोई पॉइंट यहाँ पर उतना वीक आपको देखने को मिलेगा। और जो ग्रोथ है वो काफ़ी आने वाले समय में आपको दिखाई देगी। अभी ऐसा नहीं कि मैं बता रहा हूँ बोलकर आपको ब्लाइंडली निवेश करना है, मैं आपको कहता हूँ कि आप बिल्कुल फर्दर स्टडी कीजिए। मुझसे कोई पॉइंट रह गया तो वो भी आप कमेंट में बता सकते हो। क्या होता है, हमसे भी कोई यहाँ पर मिस्टेक या कोई पॉइंट रह जाएगा तो आप भी कम्युनिकेट कीजिए। ये चैनल सिर्फ यहाँ पर आपको और मुझे सीखने को मिले इसलिए क्रिएट किया है, ये बात याद रखना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सभी डिटेल्स एक बढ़िया कंपनी की जो आने वाले समय में आपका फ्यूचर बना सके। और वीडियो अच्छा लगे, मेरे एफर्ट पसंद आए तो Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना, कमेंट बताना कोई क्वेश्चन क्वेरीज आपके माइंड में यहाँ पर हो तो। यहाँ पर हम दोस्तों जिस कंपनी के बारे में बात कर रहे हैं उसका शेयर चल रहा है चौदह सौ रुपये पर। अभी ऐसा बहुत से निवेशक के माइंड में तो आना चालू हो जाएगा, चौदह सौ रुपये का शेयर बहुत महंगा है सर। और साथ ही ये एक सवाल आएगा कि बहुत महंगा तो है बट ये तो अच्छा खासा ग्रो कर चुका है। बिल्कुल ऐसी बात नहीं है। मैं अगर यहाँ पर कंपनी के एक साल के रिटर्न को आपको दिखा दूँ तो ढाई सौ परसेंट एंड मैं लॉन्ग टर्म की जर्नी बता दूँ कंपनी की तो देख लीजिए आप ये शेयर तीन सौ यहाँ पर बत्तीस रुपये से आज चौदह सौ रुपये पर आ गया, यानी लगभग हम कह सकते हैं कि इसने एक हज़ार से भी अच्छा पर शेयर पर रिटर्न कमा कर दिया। अभी आप बोलेंगे सर इतना बढ़िया ग्रोथ होने के बाद इसमें और पोटेंशियल है क्या, तो मैं कहूँगा बिल्कुल है। क्यों? क्योंकि कंपनी के फंडामेंटल कंपनी के ग्रोथ को सपोर्ट करते हैं। एंड दोस्तों मैं कंपनी के आपके आगे कुछ रिजल्ट के डिटेल रखना चाहूँगा।
डिटेल इसलिए क्योंकि आपको पता चले। आप यहाँ पर देख सकते हो ये है क्वार्टर वन के रिजल्ट के पूरे डिटेल। अगर आप कंपनी का रेवेन्यू देखेंगे तो 58% से इम्प्रूव हुआ। नेट इनकम देखें आप तो 91% से, और जो नेट मार्जिन है नेट प्रॉफिट के वो 20% से बड़े हैं। ये आपके आगे ही पूरे डिटेल्स में प्रेजेंट कर रहा हूँ इसलिए क्योंकि आपको पता चले कि आप जिस कंपनी के बारे में जानकारी ले रहे हो उसका फ्यूचर कितना ब्राइट है। एंड यहाँ पर हम कंपनी के पहले बिजनेस को स्टडी कर लेते हैं, जैसे कि कंपनी की क्या क्वालिटीज़ कंपनी को सपोर्ट कर रही है ग्रोथ के लिए और कंपनी के पास जो प्रोडक्ट है उसके बारे में। मैं जिस कंपनी से रिलेटेड बात कर रहा हूँ ये कंपनी पाइप्स एंड ट्यूब का मैन्युफैक्चरिंग करती है। अब ऐसा मत समझना कि पाइप्स और ट्यूब का क्या बेनिफिट बहुत अच्छा मिलता है क्या कंपनी को, तो बिल्कुल मिलता है। जितना इंडिया के अंदर डेवलपमेंट का वर्क हो रहा है उसके अंदर इसका रोल बहुत बड़ा है। आप यहाँ पर pharma industry, chemical industry, FMCG industries, जितने फूड प्रोसेसिंग, केमिकल्स वगैरह अलग अलग कैटेगरी के जितने कंपनीज आप देखते हैं, शुगर इंडस्ट्रीज रहने दो, टेक्सटाइल इंडस्ट्री रहने दो, सभी इंडस्ट्री में पाइप ट्यूब का यूज़ होता है। एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर जो चीज़ें पहुंचाने के लिए रहने दो, केमिकल वगैरह उसके लिए रहने दो, छोटे मोटे अलग अलग टाइप के ये सभी पाइप वगैरह ये कंपनी प्रोवाइड करती है। और आप चाहे तो बिल्कुल देख सकते हो कि जो हीट जो यहाँ पर अलग अलग टेम्परेचर में भी काम करने वाले भी ट्यूब है इनके पास। साथ ही यहाँ पर आप देखेंगे बहुत से जो स्टीमलेस पाइप्स जो रहते हैं, बॉक्स पाइप जो रहते हैं, ऐसे बहुत से कैटेगरीज कंपनी के पास है। एंड मैं कंपनी के बारे में बात कर रहा हूँ, उसका नाम है Venus Pipes Tube Limited. Has one of the manufacturing plant is located in यहाँ पर गुजरात। आप देख सकते हो इसकी कैपेसिटी काफ़ी अच्छी है, 10,800 मैट्रिक टन पर एनम। आप यहाँ पर इनके कैपेसिटी को देखकर अंदाज़ा लगा सकते हो कितना बढ़िया बिजनेस है। एक्सपेंशन प्लान भी इनके पास रेडी है जो इनके आने वाले समय में ब्राइट फ्यूचर के बारे में प्रेजेंट करता है। एंड सबसे बढ़िया बात है कंपनी का एक्सपोर्ट। ये कंपनी अलग अलग देशों में अपने प्रोडक्ट सप्लाई करती है। करीब 20 ऐसे देश है जहां पर कंपनी अपने प्रोडक्ट सप्लाई कर रही है। ब्राज़ील, यूके, इजराइल, यूरोप और ऐसे बहुत से अलग अलग कंट्रीज़। एंड इसका मार्केट शेयर भी वहाँ पर अच्छा मेंटेन है। और रेवेन्यू के बारे में बात करें तो कंपनी इंजीनियरिंग से कंपनी कमा लेती है साठ प्रतिशत। साथ ही यहाँ पर केमिकल इंडस्ट्रीज से कमा लेती है इकतीस परसेंट यहाँ पर हम कह सकते हैं और नाइन परसेंट अदर से। आप यहाँ पर जियोग्राफिक एरिया से भी देख सकते हो, अलग अलग कंट्रीज से इसका अलग अलग परफॉर्मेंस आपको दिखाई देगा। एंड इनके क्लाइंट आप यहाँ पर देखेंगे तो 58 क्लाइंट्स है एंड फॉर्चून 500 जो कंपनीज है इन इंडिया उसके अंदर भी कंपनी इंक्लूड है। Adani group, L T, Amul, I T C, Cipla, Asian paint ये आल्सो क्लाइंट है। न्यू कस्टमर अगर यहाँ पर आप देखेंगे जेके पेपर है और यहाँ पर आपको बहुत से अलग कंपनीज आल्सो देखने को मिलेंगे जो इनके क्लाइंट हैं। Venus pipes and tube limited इस शेयर का हम एनालिसिस कर रहे हैं, बिजनेस को समझ रहे हैं। आपको देखना चाहिए क्या क्या हो रहा है। कंपनी लगातार करोड़ों का कैपेक्स लेकर आ रही है। कैपेक्स मीन्स कैपिटल एक्सपेंडिचर, जो बिजनेस की क्वालिटीज़ और बिजनेस को बढ़ाने के लिए। और एक बड़ी बात आप यहाँ पर देख सकते हो, China export rebate. China is the largest exporter of S S tubes and pipes to India and accounted for the 54% of total import in financial year 2021. First मई 2022 में देखेंगे चाइनीज़ गवर्नमेंट ने कैंसिल किया है, क्या किया है? Cancel export rebates 13% on stainless pipes and tube and other steel product to Chinese steel manufacturing turn to domestic market. तो इन्होंने ये जो डिसीजन लिए उसका भी फ़ायदा इनको मिल रहा है। Bonus issue, the company issue and allotted bonus share of the 4 crore to existing share holder tenth September 2021। तो आप समझ रहे हो कि कंपनी ने कैसा परफॉर्मेंस किया। अभी वो जो चार्ट पैटर्न मैंने आपको बताया, जो प्रेजेंट था वो डिस्कस तो मैंने किया, साथ ही मैंने आपको ये भी बताया कि कंपनी का आईपीओ कब आया था, कंपनी ने कैसा परफॉर्म किया, आप वो भी देख सकते हो। कंपनी लिस्टेड हुई थी 24 मई 2022 के अंदर, ये भी आपको पता होना चाहिए। अभी फंडामेंटल की भी बात करेंगे, आपको पता होना ही चाहिए जिस कंपनी में आप निवेश कर रहे हो उसका परफॉर्मेंस कैसा है। तो यहाँ पर एक बड़ी बात मुझे दिखाई दी है और मुझे लगता है कि इस पर हमारी नज़र रहनी चाहिए। डीआईएस ने देखिए 7.11% से धीरे धीरे स्टेक बढ़ाकर 8.73% स्टेक कर दिया। और एफआईएस भी देखिए जिनके पास सिर्फ 0.67% था वो आज 6.49% स्टेक हो गया। पब्लिक 43% से 36 पर आ गई। आज भी बड़े निवेशक के पास बहुत अच्छा स्टेक है। एंड मैं सबसे बढ़िया बात आपको इसके नेट प्रॉफिट की बताना चाहूँगा। कंपनी का क्वार्टरली नेट प्रॉफिट बढ़ रहा है एंड अगर आप ईयरली नेट प्रॉफिट भी देखेंगे तो कंपनी ने 4 करोड़ से स्टार्टिंग कर कर आज अपना 53 करोड़ तक प्रॉफिट ले जा चुकी है। कंपनी बहुत अच्छी है, इसके ऊपर आपकी नज़र रहनी चाहिए। 2822 करोड़ का मार्केट कैप, पी रेशियो 53 का और 22 का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और रिटर्न ऑन इक्विटी 19 का है। एंड सबसे यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो है देखिए आशीष कचोलिया, उनके पास 55 करोड़ के शेयर है। अभी उन्होंने खरीदे बोलकर हम खरीद रहे हैं ऐसी कोई बात नहीं है। कंपनी में जो क्वालिटी है उसको देखकर ही हम यहाँ पर आगे बढ़ रहे हैं। अभी इनके कोई शेयर गिरवी है क्या? तो एक भी शेयर कहीं पर गिरवी नहीं है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी याद रखना कि ये कंपनी 5 स्टार परफॉर्मेंस रखती है। अभी काय में तो ownership, valuation, efficiency, financial performance के ऑल सभी पॉइंट्स कंपनी के अंदर अच्छे हैं बोलकर ही यहाँ पर हमने इसको डिस्कस किया। लास्ट डिसीजंस आप करेंगे। Thank you so much.